हाल ही में एक्टर दारा सिन्ग की पांचवी पूनियती थी 12 जुलाई थी उन्होंने पहलवानी के साथ ही बलेवुड फिल्मों में काम किया 50 के दशक में दारा सिन्ग ने फिल्मों में काम करना शुरू किया था उस वक्त उन्हें एक फिल्म के लिए 4,00,000 रुपई मिलते थे उस दोर में इनकी एक ट्रेस मुम्ताज के साथ हिट जोडी बनी थी दोनोंने 16 फिल्मों में साथ काम किया था जिसमें से 10 सुपर हिट रही थी पहलवानी में क्यों को धूल चटाई है दारा सिंग ने बतादें की दारा सिंग ने पहलवानी के दौर में कियों को रिंग में धूल चटाई थी इन्होंने दुनिया के कई नामी पहलवानों को रिंग में माद दी दारा सिंग ने अपनी लाइफ की सभी फाइट जीती थी नवंबर 1962 में राची के अब्दुलबारी पार्क में हुई फाइट को आज तक कोई नहीं भूला पाया इस फाइट में दारा सिंग ने दुनिया के जाने माने पहलवान किंग कॉन्ग को हराया था औस्टेलिया के किंग कॉन्ग ने दारा सिंग को कुष्टि लड़ने की चुनोती दी थी मुकाबले में 200 कजी के किंग कॉन्ग के सामने दारा सिंग बच्चे लग रहे थे बावजूद इसके वे किंग कॉन्ग पर भारी पड़े उन्होंने किंग कॉन को तीन बार पटकनी दी, एक बार तो उन्होंने 6 फीट लंबे किंग कॉन को उठा कर ट्विस्ट करते हुए एरना से नीचे गिरा दिया था